हेलो, मेरा नाम संदीप है और आज हम बात करेंगे कि हम कैसे वर्ल्ड पॉपुलेशन को कोरोना फ्री कर सकते हैं। देखिए, अगर हम वाकई ही वर्ल्ड पॉपुलेशन को कोरोना फ्री करना चाहते हैं तो उसका जो सबसे आसान रास्ता है वो है वैक्सीनेशन। अगर वर्ल्ड के सभी लोगों को वैक्सीन लग जाती है तो उस केस में वर्ल्ड पॉपुलेशन को कोरोना फ्री किया जा सकता है। देखिए, जो कोरोनावायरस है उसके पास कोई जेनेटिक रिपेयरिंग सिस्टम नहीं होता है। जेनेटिक रिपेयरिंग सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जो जेनेटिक मटेरियल में म्यूटेशन होने से रोकता है। देखिए, अगर हम बात करें ह्यूमंस की, एनिमल्स की, प्लांट्स की, इन सभी के पास जेनेटिक रिपेयरिंग सिस्टम पाया जाता है और इस जेनेटिक रिपेयरिंग सिस्टम की वजह से ही ह्यूमन में, एनिमल्स में और प्लांट्स में बहुत ही कम म्यूटेशन हो पाते हैं। अब क्योंकि कोरोनावायरस के पास ऐसा कोई रिपेयरिंग सिस्टम नहीं है तो इसीलिए कोरोनावायरस में लगातार म्यूटेशन होते रहते हैं। हालाँकि सभी म्यूटेशन जो हैं कोरोनावायरस के लिए उपयोगी नहीं होते हैं, लेकिन जब कोई ऐसा म्यूटेशन होता है जो कोरोनावायरस की ग्रोथ को सपोर्ट करता है, तब कोरोनावायरस उस म्यूटेशन का फ़ायदा उठाकर अपनी एक न्यू स्ट्रेन बना लेता है। हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि कोरोनावायरस को अगर अपने अंदर म्यूटेशन लाने हैं या अपना न्यू वेरिएंट बनाना है तो वो तभी कर सकता है जब वो किसी ह्यूमन बॉडी के अंदर एंटर करे, क्योंकि कोरोनावायरस के जेनेटिक मटेरियल में म्यूटेशन तब होता है जब वो मानव कोशिका के अंदर अपने जेनेटिक मटेरियल की कॉपी बनाता है। कोरोनावायरस अपने जेनेटिक मटेरियल की कॉपी नए वायरस बनाने के लिए करता है और उसी दौरान उसमें म्यूटेशन आते हैं। तो अगर वर्ल्ड के सभी लोगों को वैक्सीन लग जाती है तो उस केस में कोरोनावायरस को कोई ह्यूमन बॉडी नहीं मिल पाएगी जिसके अंदर वो इन्फेक्शन कर पाए और अपना न्यू वेरिएंट बना पाए। हालाँकि अगर एक स्मॉल पॉपुलेशन भी वैक्सीनेशन से बच जाती है तो अब कोरोनावायरस उस पॉपुलेशन में इन्फेक्शन करके नए म्यूटेशन ला सकता है और फिर इन नए म्यूटेशन की वजह से नया वेरिएंट बना सकता है। और जब कोरोनावायरस का न्यू वेरिएंट बनता है तब ये न्यू वेरिएंट वैक्सीनेटेड और नॉन वैक्सीनेटेड हर तरह की पॉपुलेशन को इन्फेक्ट करता है। तो इसीलिए वर्ल्ड के सभी लोगों का वैक्सीन लगाना ज़रूरी है। तो आशा करता हूँ आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी जानकारी मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। अगली बार फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।